ये कल यानि की 4 जून को तैह हो जाएगा लोगसभा चुनाओं के सबसे आखरी पड़ाओ में कल होनी है मतगणना जिसकी तयारी हर पार्टी कर रही है बीजेपी ने भी इसे लेकर अपनी विशेश तयारी की है खबर तो ये भी है कि कल नतीजों के बाद अगर बीजेपी की जीत हुई तो प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली में एक भव्य रोट्शो कर सकते हैं इसे पर दिखाते हैं आपको ये रिपोर्ट बस कुछ पल का इंतिजार जब सबसे बड़े लोक तंत्र का जनाधार देश के सामने होगा 76 दिन की चुनावी प्रक्रिया के बाद देश को मिलने जा रहा है देश का प्रधान जिसके कंधे पर 140 करोड जनता की बागडोर होगी और इसी कमान के लिए सियासी घमासान मचा है यूपी के कोने कोने में नरंद्र मोदी को फिर से प्रधान मंत्री बनाने के लिए हवन पूजन हो रहा है और पीए मोदी के लिए जीत की प्रार्थना की जा रही है मतगरना से पहले दिल्ली में राजनेतिक हलचल बहुत तेज हो गई है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नटा के घर बड़ी बैठक हुई जिसमें केंध्रिये ग्रह मंत्री अमितर शाह भी मौजूद रहे इस बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर ये भी है कि चुनावी नतीजों के बाद की बड़ी तयारी हो रही है जीत हुई तो मोदी भव्य रोड शो करेंगे पीएम आवास से बीजेपी ओफिस तक रोड शो होगा लाखो लोग इस रोड शो में आ सकते हैं पीएम मोदी का अविनंदन हो सकता है बीजेपी का दावा है कि चुनावी परड़ाम उनके पक्ष में आने वाला है और फिर से नरंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री बनने वाले हैं पूरा भारत मिलकर यशश्वी प्रधान मंत्री मोदी जी को अपने इस नए भारत के शिल्पकार को जिता रहा है हर मा, हर बहन, हर लाभारती, हर वो गरीब तपका, हर वो रोजगार तपका जो रोजगार पाया है और वो बे रोज़गार तब का जिनको विश्वास है कि अब हम को नया रोज़गार मिलेगा मेरे विश्व के प्रधान मंत्री, विश्व के सबसे बड़े नेता देंगे. तो एक आए थी हासिक वोटिंग होगी क्योंकि पूरे विश्व की नजर है कि पहली बार विश्व में एक ऐसा चुना हो रहा है कि 26 दल एक अकेले व्यक्ति को रोखने के लिए विश्व के सबसे वड़े नेता को रोखने के लिए आए पर विश्व के साथन में कुंडा गर्दी होती है तो आज राजी के अंदर अपने को लोग महसूस नहीं करते थी तो एक तरह के कानून का राज है तो जिसके करन जनता जानर देन उसको शिकार किया कि आज मैं सुरच्छित महसूस करता हूँ सुत्रों के हवाले से खवर है कि नतीजों के बाद बीजेपी की जीत हुई तो नई सरकार का शपत ग्रहन नई जगे हो सकता है शपत ग्रहन के लिए दिल्ली के भारत मंडपम, यशो भूमी और करतव्यापत जैसी जगों को लेकर बीजेपी के नेता फीडबैक ले रहे हैं और मोदी सरकार के शपत ग्रहन के बाद बड़े जश्न की तयारी के लिए इन लोकेशन को देखा गया है हलाकि फाइनल लोकेशन पर अभी मोहर लगनी बाकी है वोटिंग शुरू होने में महस कुछ घंटे का वक्त रहे गया है और उससे पहले एग्जेट पोल और एवियम को लेकर वार पलटवार शुरू हो चुका है एक तरफ कॉंग्रिस हैं एग्जेट पोल को नकार कर रही है तो दूसरी तरफ इवियम पर अभी से सवाल भी खड़े कर रही है दिगवेजे सिंग ने ईवियम पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि अगर बीजेपी 300 पार जाती है तो इसके पीछे जनता का वोट नहीं बलकि ईवियम का वोट होगा वहीं बीजेपी ने दिगवेजे सिंग को जवाब दे दिया कि खिस्यानी बिलने खंबानोचे अगर शोपार एक सीट के अलावा सब सीथे जीत रहें है कांती सीट एक लडाइए में क्यूत ओड़ा जो तेवा इस का आधार जो तेवा इस का अधार जो ते पॉल के सम्हावित नतीजे एक जिट पोल में एंडिये को बंपर नंबर इंडिया गटवंधन की धड़कने बढ़ा चुका है राहूल गांधी ने पहले दावा किया इंडिया गटवंधन को 295 सीटे मिल रही है लेकिन वो दावा अब EVM पर शिफ्ड हो चुका है हमारा exit poll ये कहता है कि सबसे ज़्यादा सीटें इंडिया गटवंधन उत्तपरेस में जीतेगा ताका वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुम्मत नहीं मिल रहा है और जो कॉंग्रेस पार्टी ने 295 का फिगर दिया है वो सही है और उसके बाद यदि 300 पार लेकिन जो संभावनाय बनी है उनकी वज़े से गटवंधन में हड़कम पमचा है यही वज़े है कि सोनिया गांधी ने नतीजों का इंतजार करने को कहा है सर्वे करने वाली ज़्यादातर एज़ेंसियों ने इंडिये को बहुमत के आसार जबाए यानि एगजिट पोल लगातार तीसरी बार मोधी सरकार के बनने का इशारा कर रहे हैं लेकिन अगलेश यादव के साथ कॉंग्रस के नेता एवी एम पर सवाल उठा रहे हैं और गटवंधन की सीटे ज़्यादा आने का दावा कर रहे हैं हमारा एगजिट पोल यह कहता है कि सबसे ज़्यादा सीटे इंडिया गटवंधन उत्तपरेस में जीतेगा और उसके बाद जिन अधिकारियों ने उसमें पैसे बाटते हुए इनके कारकरताओं को पकड़ा और एफाइयार हुई और उसके बाद इनोंने जूटी सिकायत करके भारत निर्वाचन आयोक दिल्ली में और उन अधिकारियों के खिलाप कारवाई करवाई एकजेट पोल की तस्वीर में एंडिये की बल्ले बल्ले हो रही है और यही वज़य है कि बीजेपी का एक-एक नेता विपक्षी गटवंधन को घेडने में जुट गया है साथी परणाम से पहले इवियम पर मचे घमासान की आलोचना हो रही है जनता का वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुम्मत नहीं मिल रहा है और जो कॉंग्रेस पार्टी ने 205 का फिगर दिया है वो सही है और उसके बाद यदि 300 पार तो वो जनता का वोट नहीं है वो इवियम मशीन का वोट है आज एकजिट पोल अगर मोदी जी को तीसरी बार परदान मंतरी बनाने के रुजान दिखा रहा है तो उनकी आलोचना नहीं करने जीट पहले तो उन्होंने साइथ बहिशकारी किया कि हम एकजिट पोल के जो चर्चा होगी उसमें भागी नहीं लेंगे विपक्ष का EVM रात पहली बार नहीं बलकि तमाम चुनाव में जब BJP की जीत होती है तो ठीकरा EVM पर फूटता है ऐसे में एक बार फिर EVM को जिम्मेदार ठहराने की तयारी से पहले फाइनल परिणाम का इंतजार तो जरूर ही कर लेना चाहिए भीरर रिपोर्ट न्यूज एती रहे हैं जिसमें बड़े और चौका आने वाले फैसले भी वो लेने वाले हैं इसी पर आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं कि क्या सच में 400 पार कनारा पूरा होने वाला है अब लिखके रखिए मेरे देशवाजियों हिंदुस्तान ने मन बना लिया है कि इस बार एंडी एट 400 पार करने वाला है उत्तर दक्षिन पूरा पस्षिम जहां कहें भी आप जाएंगे तो आपको एक ही नारा सुनाई देगा एक ही स्वर आपको सुनाई देगा आम जन्मानस के मन में एक ही संकल्प दिखाई देगा और वा है ये फिर एक बार मोदी सरकार अपकी बार 400 पार क्या सच में राहूल को 40 और अखिलेश को सिर्फ 4 सीट मिलने वाली है राहूल बाबा आपकी पार्टी को 40 भी पार करना नहीं है मेरी बात याद रहा और अखिलेश बाबो कितना भी आपके प्रती सहानुबूती से में बात करो आपका चार भी पार नहीं होना है चार भी क्यूकि एक्जिट पोल के बाद ही प्रधान मंत्री तीसरे कारेकाल की तयारी शुरू कर चुके है अगले 100 दिन के एजंडे पर मंधन कर चुके हैं अगले 100 दिन के लिए खाका तयार हो चुका है अगले 100 दिनों में कठिन फैसले लिये जाएंगे सरकार की प्रात्मिक्ता की रूपरे खा तयार हो चुकी है जो नंबर मोधी सरकार ने चुनाओं से पहले दिये थे करीब करीब वही नंबर एक्जिट पोल में भी सामने आ रहे हैं ऐसे में जहाँ पिये मोधी अगले 100 दुरूं का खाका तयार कर रहे हैं तो वहीं इंडिया गटबंदन एक दिन पहले ही चार जून को लेकार बैठक कर चुका है इंडिया गटबंदन कम से कम 255 सीटे प्लस 255 से ज़्यादा आएंगे कम तो नहीं आएंगे यह हमने आकलन किया कि सभी हमारे मेताओं से पूछने के बाद यह एक आकड़ा हमारे पास मिला है और इस आकड़े में कोई बदलाओं नहीं है कॉंग्रेस और इंडिया गटबंदन के नेता 255 सीट का दावा कर रहे हैं तो बीजेपी के नेता एक बार फिर मोधी सरकार और 400 पार का भरोसा दे रहे हैं हम सबकी पार्टी भारतीय जन्ता पार्टी को तीन सो सतर से जादा सीटे देंगे और इंडिया चार सो पार करेगी इस विश्वास के साथ मैं भारत के इस लोगत तर्थर के चुनाओं में भाग लेने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ पार्टी जन्ता पार्टी इस पलट जाएंगी और इंडिया गडबंदन पीडिया की डड़नी सब ज़्यादा सीटे जीतेगी इस वाल रहे हैं एक तरह विपक्ष एक्जिट पोल के आगड़ों में उल्जा है तो वहीं माराजार आए कि देश की राजनिती में चार जून के बाद कुछ बड़ा होने वाला है तोकि पीएम मोदी ने दो दिन पहले ही इसके संकेत दे दिये थे चार जून के बाद अगले च्छे महने में देश में बहुत बड़ा राजनिती बूचाल आने वाला है ये परिवारवादी पार्टियां अपने आप विखर जाएगी नरेंद मोदी के बारे में कहा जाता है कि वो बेहर चोकाने वाले फैसले करते हैं जबकि नरेंद मोदी कहते हैं कि देश चिन फैसलों पर चौकता है उसके संकेत वो काफी पहले से देना शुरू कर देते हैं इसलिए अगर मोदी कहते हैं कि अकले 6 महीने में राजनितिक भुचाल आने वाला है तो इससे हलके में नहीं लेना चाहिए वो भी तब जब एक्जिट पोल के आखड़े मोदी के पक्ष में हो विरो रिपोर्ट न्यूजर टी और चरण दर चरण प्रचंड गर्मी के बीश आखिरकार साथ चरणों में हुआ चुनाव संपन हुआ और सफलता पूर्वक संपन हुआ इस बार के चुनावे महापर्व में कई मुद्दे चाहे रहे हर चरण के साथ चुनावी गेर भी बदलता रहा आखरी चरण में माहौल शिमला वाली फीलिंग देने लगा था हैसा हम क्यों कह रहे हैं? देखे ये रपो असी सीटें, साथ चरण और प्रदेश में लोकसवा के चुनाविरण में एक से बढ़कर एक सियासी दिगज मुकाबला जोरदार तो मैदान में हलचल भी उतनी ही ज्यादा थी नेताओं ने बाजी मारने के लिए पूरी ताक जोंग दी शब्द वेदिबान जम कर बरसे प्रचंड तपिश और गर्म थपेणों के बीच साथ चरणों को भीदता हुआ चुनाविरथ अपने गंतव्वे तक पहुँच गया इस बार के चुनावी महापर्व में कई मुद्दे छाई रहे हर चरण के साथ चुनावी गियर बदलता रहा और पच्चिम उत्तरप्रदेश चले बयानों के तीर उर्वांचल तक पहुँचते पहुँचते चक्रवात में बदल गए यूपी की कानून व्यवस्ता का सवाल शिमला वाली फीलिंग देने लगा माबाप मजबूर होकर बेटियों का स्कूल कॉलेज छुडवा देते थे व्यापारी इसी खोप में जीते थे अब कौन गुंडा फिरोती मांग ले कब किसका प्लॉड कब जा हो जाए कब किसका खेज चला जाए सरकार की जमिन तक पर माफ्याओं ने महल खड़े कर दिये थे लेकिन जब से योगी जी आए है माहोल ही बदल गया मौसम भी बदल गया हमारे योगी जी तो अच्छे अच्छों की गर्मी उतारने में एक्सपर्ट है बाई गर्मी कम होना अधिक होना यह तो परमात्मा के हाँ में है लेकिन इतना मैं जानता हूँ बदमासों को गर्मी के दिन भी गर्मी के दिन में भी सिमला की ठंड का इहसास कराने का काम उत्तरपदीश के हाथ में पहली बार किसी ने किया है तो योगीजे ने किया है चरण दर चरण सियासी दलों में बैचे नी बढ़ती गई हर चरण में NDA के तरकष से नयातिर निकलता चला गया 2024 की लड़ाई और अंगजेब तक चली आई और उधर अखिलेश यादव सियासत में धूँआ धूँआ करते दिखाई दिये समाजवादी पार्टी ने मेनपुरी में राष्ट नायक माना प्रताथ की प्रतिमा को पवित्र करने का प्रियास किया इस अकबर और औरंगजेब की उलादों को बताया जाना चाहिए ये नया भारत है इस नय भारत में राष्ट नायकों का मान भारत स्वीकार नहीं करता है यहाँ डबल इंजन का इस बार धूआ निकलता हुआ नजर आ रहा है और अगर धूआ थोड़ा बहुत बचा भी होगा तो ये क्यूट होगे लोग मिल करके दोनों इंजनों का धूआ निकाल देंगे उनके घिसे पिडे डायलोगों को सुनना नहीं चाहते हैं जिनोंने बहुत कुछ सुनाया और कहा कि अच्छे दिन आएंगे मनारस वाले जानते होंगे कि उनके अच्छे दिन तो नहीं आए पियम मोदी, गुरह मंत्री अमित्शा, मुखे मंत्री योगी आधित्यनात एस्पी अद्यक्ष अखिलेश यादव और राहूल गांदी के बयानों के तीर से त्रणक्षेत्र का पारा चड़ता रहा इसके साथ ही एक बात तो तै थी कि सियासत के केंद्र में सिर्फ मोदी ही चुनावी मुद्दा रहे पक्ष हो या विपक्ष, सभी की जुबां पर ये नाम चाया रहा समझ लीजिये, आज जितनी बेहमेंगाई है, जितनी बेरोजगारी है, उसकी वज़े है क्योंकि गलत नीतियां चल रही है देश में क्योंकि ऐसी राजनीती हावी हो गई है पूरे देश में जिसके नेता समझ रहे है कि धर्म के आधार पर आपसे वोट ले लेंगे हर पाक साल हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम करके हर चुनाव में जीत हासिल कर लेंगे सत्ता ले लेंगे और उसके बाद काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है यही उनकी विचार धारा है यूपी में सातों चरंड में हुए चुनावों में मुद्दों के साथ ही बयानों से उपजी गर्माहट में समीकरन पिखलते दिखे अब इंतिसार है चार जून के नतीजों का जो बची तस्वीर भी साफ कर देंगे न्यूज एटिन के लिए बीरो रिपॉर्ट